हावरुफिक्स सैमसंग जेट टू कैमरा एरर प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों सवागर अब सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों अगर आपके डिवाइस पे कैमरा जो है यहाँ पर काम नहीं करें या फिर कैमरा पे किसी तरह का एरर आपको देखने को मिल रह मैं आपको यहाँ पर सॉलूइशन बताने वालाओ जिसके ट्रू आप अपने प्रॉब्लम को फिक्ट कर पाऊगे तो वीडियो पे जो भी आपको सॉलूइशन बताया जाएगा आपको वही फोलो करना है एंड देन दोस्तों चेक करके देखे आपका कैमरा काम भी कर जाए किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फोलो करके मेसेज कर सकते हैं चले दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले आप दोस्तों यहाँ पर क्या कर सकते हैं अगर कैमरा पे कोई भी एर आ जाते एक बार मोबाइल को करना है recent apps पर यहाँ पर है camera option तो आपको जो है camera को close करना है कुछ इस प्रकार से slide करके डिलेट कर देना है ठीक है background से उसके बाद camera को open करके देखे अगर problem solve हो जाता है तो अच्छी बाद है अगर आपको अभी भी problem आते तो next solution आपको follow करना है next पर दोस्तों आपको setting open करना हो होगा उसके बाद scroll down करते हुए नीचे apps पर जाना है apps पर जाके आप scroll down करें एंड आपको मिलेगा यहाँ पे camera तो camera option आपको select करना है और camera पर जाके आपको storage select कर लेना है storage पर जाके clear detect पर करना है और उसके बाद OK कर देना है ठीक है OK करने के बाद आपको जाना है दोस्तों permission पर तो permission पर जाके सारे permissions आप allow कर दीजिए ठीक है सारे permissions allow करने के बाद दोस्तों आप mobile को restart करें and then check करके देखे आपका problem solve हो चुका होगा ठीक है अगर problem अभी दोस्तों आपका fix हो जाता ही तो ठीक है अगर आपको अभी भी problem आते तो एक बार software को update कर दीजे जैसी software update होगा आपका सारे issue जो है यहाँ पर solve हो जाएगा तो इस तरह के से दोस्तों आपका जो camera error यहाँ पर आ रहा है fixed आप कर सकते हैं ठीक है तो यह solutions के मदद से दोस्तों आपका problem solve हो जाएगा और आपको कोई भी दिक्कते नहीं होगा उमीद करते हैं दोस्तों आपको यह वीडियो अनलगा, thanks for watching